आज हम कच्छा बारवी में अध्या एक संबंध एबं फ्लन के बारे में अध्यान करेंगे इसमें चाट्र ध्यान दे इसमें हमने सरल बिधी दौरा आपको सम्झाने का प्र्यास किया है अपसे पहले बचे यहां देखें कि संबंध क्या है इसको बहुत सरल तरीके से समझने कोसेश करें कि संबंध जो होता है आड़र प्यर जो होते हैं आप ने 11 कलासों पड़े होंगे उनका समुच्या है संबंध होता है इसमें आपको यह वाला ब्रेकट यूज किया होगा कपल होते हैं योग में होते हैं दो संख्याओं के आपने यह इलेमेंट हैं किरमित गुड़ांत जैसे कहते हैं एक दो रेड़ एक तीन रेड़ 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 पाच यह कहलाते हैं किरमित योग में कहलाते हैं और इन दोनों को मिला करके हम यह समुच्च्या जो बनाया ह जिसमें पेर में एलिमेंट से इसको हम संबंद कहते हैं संबंद कई प्रकार की होते हैं रिक्त संबंद सार्बितिक संबंद स्वतुल्य संमेत और संक्रामग अब हम इसके बारे में बिश्त्रत समझेंगे चाहते देखें हैं यदि A, B अभियाब है R का इसका मतलब होता है A संबंदेत है B से इसका मतलब जहे हैं कि A जो है B से संबंदेत है A और B के बीच में एक संबंदे और यह है जो R जो समुच्चा होता है वो है A क्रोस A का उप समुच्चा होता है अब हम इसको उधारने दोबारा समझते हैं, माल लो एक समुच्चा है जिसमें अवयब हैं एक, दो, तीन, चार, तो एक को यह क्या होगा, आपको इलेमें तो बताया होगा, कि इसके एक इक अवयब को अन्य सभी अवयबों के साथ पेर बनाएंगे, जैसे एक का पेर बनाया एक, दो, तीन, चार के साथ, फिर चार का पेर बनाया, एक, दो, तीन, चार के साथ, अब हम रिक्त संबंद के बारे में पढ़ते हैं, तो रिक्त संबंद क्या होता है, समुच्चा ए पर परिभासे संबंद, आर एक रिक्त संबंद क्यालाता है, यदि एक कोई भी अवयब A के किसी भी अभियब से संबंद ना हो अथात R क्या हो जाएगा रिक्त संबंद हो जाएगा और यह किसका उपसमुच्चा होता है A क्रास A का अब इसका वो एक उधारन दोरा समझते हैं कि R बराबर एक हमने संबंद डिफाइन किया है A B क्या A B में क्या संबंद है A माइनस B बराबर 10 अब हमें यह देखते हैं कि जो A क्रास A का हमने उधारन लिया है उसमें कोई भी ऐसा पेर नहीं है कि जिसमें हम एक को दूसरे से घटाने पर उसका 10 के बराबर मान आता हो या थात इस जो समिकन को यह A क्रास A का कोई भी अवयब संतुष्ट नहीं करता है इसका मलब R जो है फाई है तो R क्या क्लाएगा डिखते संबंद क्लाएगा सारवितिक संबंद के बारे में देखेंगे सारवितिक संबंद क्या होता है यदि A का प्रतेक अवयब A के सभी अभयवों से संबंदे थो तो वह संबंद सार्वितिक होता है तो अभी हमने जो A क्रास एका उधारन लिया था उसमें एधी हम एक संबंद डिफाइन करते हैं कि A-B का मौड पॉजिटु होता है जीरो से बड़ा होता है तो हम जे देखते हैं कि A-B A क्रोस A के सारे अभयवों को अब लेके चलो पियर वाले उनको दोनों को घटाने पर सारे अभयव का और उनका एबसुलूट माल लेते हैं वो सारे के सारे पॉजिटु होते हैं एता मदलब जो होता है कि R के अभयव जो है A के सारे अभयव हैं अथार्थ R बरावर A क्रोस A अब हम अन्य प्रकागे संबंदों के बारे में देखेंगे अन्य प्रकागे संबंद कोरकों से हैं सौतल, सम्मित, संक्रामक और जो संबंद, तीनों संबंद को संतुष्ट करता है वह संबंद क्या करता है? तो सबसे बहले हम सौतल के बारे में बात करते हैं सौतल ले क्या होता है? यदि प्रतेक अभयव A की प्रतेक अभयव के लिए A का सेम से संबंद हो यान्य अतार्थ A, A बरावर A, A belongs to A यान्य कि यह जो प्यर है वह अभयव दोनों रिपीट हुआ है ऐसे अभयव का प्यर यदि R में बिलांग करता है तो उसको क्या मुलेंगे? अब सौतल ले संबंद कहते हैं संब्य संबंद क्या होता है? यदि प्यर A, B R का अभयव है तो B, A, B, R का अभयव हो तो ऐसे संबंद संब्य संबंद क्या लाते है संक्रामक क्या होता है? यदि A, B, प्यर और B, C, प्यर R का अभयव है तो A, C, प्यर भी R का अभयव हो तो ऐसे संबंद को हम क्या बोलेंगे? संक्रामक संबंद मोलते हैं अच्छा अब हम इनके अनोधान देखते हैं जैसे हम बराबर चिरने का यूप उपयोग करते हो तो बराबर यह जानते हो वो कैसा संभन्द होगा जैसे एक संख्या के लिए के लिए कि कोई भी संख्या स्वेम के बराबर होती है तो यह संभन्द क्या होगा स्वतुल होगा स बराबर को संबढ़ने की सब्जाने की कोशिस करते हैं इसके एक हम समुच्चे लेते हैं इसमें अभयब कुन-कुन से हैं एक दो तीन और हमने आर क्या बनाया आर एक में अभयब क्या है यह पेर जो है एक एक दो दो तीन तीन एक दो दो एक दो तीन और एक तीन हमने एक पेर लिए हो गए हैं अब हम स्वतुले चेक करते हैं तो हम यह दिखते हैं कि एक एक दो दो और तीन तीन आरो में बिलांक कर रहे हैं यहाँ एक सम्मंद आरो सवतल लिए हम एक संक्रम चेक्व करते हैं यादि एक दो और दो तीन, किसके अवयव हैं? आर के, तो यादि हम दो को हटा देते हैं, तो एक तीन जो प्यार होगा, वह भी आर में है, आर में दिख रहा है, यहां दिख रहा है, आर में, इसका मलब आर जो है, संक्रामक भी है, तो आर्चू की सौतल है, सम्वित है, संक्रामक है इसलिए आर जो एक तुल्व धारा के द्वारा हम संबन्द के बारे में अध्यन करेंगे इसमें एक समुच्चा है जिसमें बालकों की स्कूल में सभी विद्यारतू का समुच्चा है और आर कैसे डिफाइंड किया है, इसमें ए और बी का प्यार जो है, इसमें ए बी की बहन है इस संबन्द वारा इसको डिफाइंड किया गया है तो हम जो दिखते हैं कि आर जो समुच्चा है, जिसमें ए बी का प्यार है, जिसमें ए बी की बहन है तो किसी बालकों की स्कूल में बालका नहीं हो सकती है अता है A-B की बहन नहीं हो सकती है इसका मलब इस संबन R जो है क्योंसा संबन होगा? रिक्त संबन होगा अब R-S दूसरा एक संबन डिफाइंड किया है AB का पेयर है जिसमें AB के उंचाइओं का अंतर 3 मीटर से कम है तो यह इस पष्ट है कि दो विद्यारतियों की उंचाइओं का अंतर हमेशा 3 मीटर से कम ही होता है यह था है R S जो है इसमें A क्रास E के सभी अभियाब आएंगे यहन्या R S बराबर A क्रास E तो R S क्या हो जाएगा एक सार्वितिक संबन होगा हम एक दूसरा उर्धाना देखते हैं जिसमें T जो है वो उसमें सभी तर्भुजों को एक समुझ्चा है और इसमें एक R जो डिफाइंड किया है कि दो तर्भुज लेके चलना है T1, T2, T1, T2 के सरवाक्सम है तो यह संबन हमको दिखाना है कि यह एक तुलेता संबन है तो हम जानते हैं कि कोई भी तर्भुज अपने आप में सरवाक्सम होता है तो T1 सरवाक्सम है T1 के अथा R एक सवतुले संबन है अब हम देखते हैं कि माल लेते हैं कि T1, T2 का पेर बिलांग करता R में इसका मलब क्या होता है कि T1, T2 के सरवाक्सम है तो T1, T2 के सरवाक्सम है तो T2, T1 के सरवाक्सम होगा अथा तो T2, T1 का पेर भी R में होगा तो यह संबन क्या कहलाएगा संबन अब तीसरा देखते हैं संक्रामक चेक करते हैं जिसमें यदि हम दो लेके चलते पयर, T1, T2 और T2, T3, किसके अभे अभे हैं, R के. इसका मलब क्या हो गया है? T1 T2 के सरवाकसम है, T2 T3 के सरवाकसम है. तो अभी से निसक्त निकलता है कि T1 जो है, T3 के सरवाकसम होगा. अतार T1, T3 का पेर जो है वो R में बिलॉंग करेगा एह अता है R एक तुलता संबंध है अब हम देखते हैं एक हमने समतल में इस्तित सभी रेखाओं का एक समुच्चा लिया है L और उसमें एक संबंध डिफाइंड किया है जिसमें दो लाइन L1, L2 का पेर लिया है जिसमें L1, L2 पर लंब है इस संबंध के बारे में हम अध्यन देखेंगे तो हम से देखते हैं कि स्वतुल चेक करते हैं तो कोई भी लाइन स्वेम पर लंब नहीं होती है अथार्थ L1, L1 का पेर आर में बिलॉंग नहीं करेगा अथा यह संबंध स्वतुल नहीं है अब हम देखते हैं संबंध चेक करते हैं यदि एक L1, L2 का पेर लिया लिके चलते हैं यदि L1, L2 पर लंब है तो L2, L1 पर लंब होगा याने L2, L1 का पेर भी R में बिलॉंग करेगा आता है यह सम्मन्थ सम्मेथ है अब हम देखते हैं कि L1, L2 का पेर R में है इसका मलब क्या होता है कि L1, L2 पर लंब है अब दूसरा पेर लिके चलते हैं L2, L3 बिलॉंग्स टू R इसका मलब क्या हो जाएगा L2, L3 पर लंब है अब हम देखते हैं कि L1, L3 पर लंब नहों करके समानंतर होगा इसका मलब L1, L3 का पेर जो है R में बिलॉंग्स नहीं करेगा अथा R संक्रामक नहीं है